Hello everyone, welcome to S one coaching centre. आज के वीडियो में हम लोग रेलवे स्पेशल करेंट अफेयर्स को कवर करेंगे, जिसमें 2019 से लेकर के 2020 तक रेलवे से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को कवर करेंगे, जो आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप वीडियो को अंत तक देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें और दोस्तों के पास शेयर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है कि 23 सितंबर 2020 को राज्यसभा में रेल मंत्री पीयूष गोयल के बयान के अनुसार वर्ष 2023 तक ब्रॉड गेज की सभी लाइन इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगी। मतलब पीयूष गोयल ने एक स्टेटमेंट दिया था कि वर्ष 2023 तक रेलवे से रिलेटेड जितने भी ब्रॉड गेज हैं वो सब क्या हो जाएगा, वो इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगा, इलेक्ट्रिक से चलने वाला वो बन जाएगा। फिर उसके बाद अगला देखिए, अगला है कि वर्तमान में तिरसठ प्रतिशत broad gauge railway line electrified है। वर्तमान में अभी जो रेलवे लाइन जो है वो इलेक्ट्रीफाइड है, वो कितना है, तो है तिरसठ प्रतिशत, जिसकी दूरी है तिरसठ हजार छः सौ इकतीस किलोमीटर है। केंद्रीय रेल राज्य मंत्री सुरेश अंगड़ी का कोरोना के कारण निधन हो गया। क्या है, केंद्रीय रेल राज्य मंत्री सुरेश अंगड़ी का कोरोना के कारण क्या हो गया, निधन हो गया। उसके बाद अगला देखिए कि वे कौन थे, वे कर्नाटक के बेलगावी से सांसद चुने गए थे। कौन, सुरेश अंगड़ी। वो कौन थे, वे, वे कर्नाटक के बेलगावी से सांसद चुने गए थे। फिर अगला है कि रेलवे बोर्ड के प्रथम सीईओ वीके यादव बने। रेलवे बोर्ड का प्रथम चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन बने, वीके यादव। फिर है कि भारतीय रेलवे ने पहली व्यापार माला ट्रेन दिल्ली के किशनगंज से त्रिपुरा के जिरनिया तक चलाया गया। भारतीय रेलवे ने पहली व्यापार माला ट्रेन दिल्ली के किशनगंज से त्रिपुरा के जिरनिया तक चलाया। उसके बाद है कि हाल ही में कोसी महासेतु रेलवे पुल का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। हाल ही में कोसी महासेतु रेलवे पुल का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। यह पुल सुपौल, आसनपुर, कुपहा को जोड़ेगा। यह जो पुल है वो सुपौल, आसनपुर और कुपहा को जोड़ेगा। फिर उसके बाद है कि हाल ही में मधेपुरा में इलेक्ट्रिक लोको फैक्ट्री और मढ़ौरा में डीजल लोको फैक्ट्री की स्थापना की गई। हाल ही में मधेपुरा में इलेक्ट्रिक लोको फैक्ट्री और मढ़ौरा में डीजल लोको फैक्ट्री की स्थापना की गई।
उसके बाद है कि मेक इन इंडिया के तहत मधेपुरा फैक्ट्री में 12000 हॉर्स पावर का इलेक्ट्रिक इंजन बनाया गया। क्या है कि मेक इन इंडिया के तहत मधेपुरा फैक्ट्री में 12000 हॉर्स पावर का इलेक्ट्रिक इंजन बनाया गया। बिहार के मधेपुरा फैक्ट्री में 800 इलेक्ट्रिक इंजन बनाने का समझौता फ्रांस की अल्स्टॉम कैफी के साथ किया गया। किसके साथ? फ्रांस के अल्स्टॉम कैफी के साथ। उसके बाद है कि चितरंजन रेल इंजन कारखाना ने वित्तीय वर्ष 2020-21 में 100 नए इलेक्ट्रिक रेलवे इंजन बनाने में रिकॉर्ड सफलता हासिल की। किसने? तो चितरंजन रेलवे इंजन ने कारखाना ने वित्तीय वर्ष 2020-21 में 100 नए इलेक्ट्रिक रेलवे इंजन बनाने में रिकॉर्ड सफलता हासिल किया। फिर दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल कहाँ बनेगा? तो मणिपुर में। दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल कहाँ बनेगा? मणिपुर में बनेगा। इसे पियर पुल नाम दिया गया। इसे क्या नाम दिया दिया गया? पियर पुल। इस पुल का निर्माण नोनी के पास इजाई नदी पर किया जा रहा है। इस पुल का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? नोनी के पास इजाई नदी पर। इजाई नदी कहाँ है? तो मणिपुर में। देश का पहला रेलवे केबल ब्रिज कहाँ बन रहा है? तो जम्मू के कटरा और रियासी के बीच इसे अंजी पुल नाम दिया गया। देश का पहला रेलवे केबल ब्रिज कहाँ बन रहा है? तो जम्मू में कटरा और रियासी के बीच इसे अजी पुल नाम दिया गया है। इसे क्या नाम दिया गया है? तो अंजी पुल। उसके बाद है बजट 2020-21 के अनुसार किसान रेल चलाने का प्रस्ताव रखा गया है। बजट 2020-21 में किसान रेल चलाने का प्रस्ताव रखा गया था। फिर है कि भारत की पहली किसान रेल महाराष्ट्र के देवलाली से दानापुर के बीच चलाई गई। भारत का जो पहला किसान रेल है वो कहाँ से कहाँ तक चला? तो महाराष्ट्र के देवलाली से दानापुर के बीच। फिर है कि दक्षिण भारत की पहली किसान रेल एवं भारत की दूसरी किसान रेल किन दो स्टेशनों के बीच चलाई गई? तो अनंतपुर जो आंध्र प्रदेश राज्य से है और नई दिल्ली के बीच चलाई गई। उसके बाद है कि चर्चा में रहा रोरो। रोरो क्या है? रोलो रोरो क्या है? तो वो है रोल वन रोल ऑफ। ये रोरो क्या है? तो रोल वन रोल ऑफ। फिर उसके बाद है कि भारत रेल दुनिया का चौथा सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क अगस्त 2020 आंकड़े के अनुसार बन गया। भारत जी जो रेल जो है वो दुनिया का चौथा सबसे बड़ा नेटवर्क अगस्त दो हज़ार अगस्त 2020 आंकड़े के अनुसार वो बन गया है। कितना? तो चौथा। फिर है कि रेल मदद पोर्टल, रेल मदद पोर्टल सभी rail website, app, social media एवं सभी पोर्टल पर उपलब्ध हो गया।
फिर है कि कोविड 19 के दौरान रक्षक रोबोट को विकसित किया। कोविड 19 के दौरान रक्षक रोबोट को विकसित किया। सेंट्रल रेलवे के द्वारा दवा, फल और जरूरत के सामान वितरण किए गए। उसके बाद है कि मेड बोट क्या है? रिमोट नियंत्रित मेडिकल ट्रॉली है। मेड बोट क्या है? तो रिमोट नियंत्रित मेडिकल ट्रॉली है। फिर उसके बाद अगला है कि हाल ही में भारतीय रेल में चलने वाली अब तक की सबसे लंबी ट्रेन को क्या नाम दिया गया? तो शेषनाग। तो देखिए, हाल ही में भारतीय रेल में चलने वाली अब तक की सबसे लंबी ट्रेन जिसका नाम दिया गया शेषनाग। क्या नाम है? शेषनाग। इसका कुल लंबाई जो है वो 2.8 किलोमीटर है। शेषनाग ट्रेन का कुल लंबाई कितना है? तो 2.8 किलोमीटर है। यह एस ई सी आर के द्वारा चलाया गया, जिसमें South Eastern Central Railway, South Eastern Central Railway के द्वारा चलाया गया। इसमें कुल चार गुड्स ट्रेनों को जोड़ के बनाया गया है। फिर चलिए अगला हम लोग देखते हैं कि स्वच्छ रेल स्वच्छ भारत सर्वेक्षण रिपोर्ट 2019 में, स्वच्छ रेल स्वच्छ भारत सर्वेक्षण रिपोर्ट 2019 में का इसमें क्या है कि रेल मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के मौके पर स्वच्छता रिपोर्ट जारी किया गया। रेल मंत्री के द्वारा देश के कुल 720 रेलवे स्टेशनों की स्वच्छता रैंकिंग जारी की, जिसमें से प्रथम स्थान जयपुर को मिला, दूसरा स्थान जोधपुर को मिला और तीसरा स्थान दुर्गापुर को मिला। उसके बाद अगला देखिए, जिसमें सबसे गंदे रेलवे स्टेशन जो है वो पेरंगलतेर तमिलनाडु का बना। ये तो स्वच्छ रेल में था, पहला जयपुर, दूसरा जोधपुर और तीसरा दुर्गापुर। लेकिन सबसे गंदे रेलवे स्टेशन जो है वो पेरंगलतेर जो तमिलनाडु राज्य का है। उसके बाद है कि उपनगरीय स्टेशनों में सबसे स्वच्छ स्टेशन कौन सा नगरी? उपनगरीय स्टेशन में सबसे स्वच्छ स्टेशन प्रथम है अंधेरी, दूसरा है विराट और तीसरा है नेगांव। उसके बाद देखते हैं कि सबसे स्वच्छ रेलवे जोन, तो सबसे स्वच्छ रेलवे जोन कौन है? तो पहला है उत्तर पश्चिम रेलवे, पहला है उत्तर पश्चिम रेलवे, दूसरा है दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे और तीसरा है पूर्व मध्य रेलवे। सबसे स्वच्छ जोन में पहला कौन है? उत्तर पश्चिम रेलवे, दूसरा है दक्षिण पूर्व रेलवे और तीसरा है पूर्व मध्य रेलवे। उसके बाद है कि आरपीएफ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स का नाम बदलकर I R P E I R P F S कर दिया है। आरपीएफ का नाम बदलकर क्या कर दिया है? I R P F S, जिसका फुल फॉर्म है Indian railway protection force service. क्या है? Indian railway protection force service.
उसके बाद 10 जून 2020 को रेलवे ने पहले electric double stack container train सफलतापूर्वक परीक्षण किया, जिसमें पहला डबल स्टैक कंटेनर ट्रेन पश्चिम रेलवे के भावनगर मंडल के द्वारा चलाया गया। किसके द्वारा? तो पश्चिम रेलवे के भावनगर मंडल के द्वारा चलाया गया। चलिए अब जानते हैं रेलवे मंत्रालय का आगामी लक्ष्य। तो रेलवे मंत्रालय का आगामी लक्ष्य क्या है वो देखते हैं। तो देखिए आगामी लक्ष्य है कि हाइड्रोजन से चालित रेलवे इंजन से ट्रेन संचालन योजना 2021 में क्या कि हाइड्रोजन से चालित रेलवे इंजन से ट्रेन संचालन किया जाएगा 2021 से। उसके बाद है ब्रॉडगेज रूट को 100% विद्युतीकृत करना 2023 तक। जितने भी ब्रॉडगेज है वो सभी को 100% विद्युतीकृत इलेक्ट्रीफाइड करना है 2023 तक। उसके बाद है कि पूर्वोत्तर के सभी राज्यों की राजधानियों से रेल नेटवर्क जोड़ना 2023 तक का लक्ष्य रखा गया है। उसके बाद है कि नेट जीरो कार्बन एमिशन करने का लक्ष्य जो है वो 2030 तक रखा गया है। क्या करने का? Net zero carbon emission. उसके बाद है भारतीय रेलवे के द्वारा खाली भूमि पर 20 गीगावाट सौर संयंत्रों की स्थापना करने का लक्ष्य 2030 तक रखा गया है। कब तक? 2030 तक। उसके बाद है कि पहला श्रमिक स्पेशल ट्रेन 2 मई 2020 को लिंगमपल्ली जो तेलंगाना राज्य का है स्टेशन से हटिया स्टेशन झारखंड के बीच चलाई गई, जिसमें कुल 1225 मजदूर इस ट्रेन से पहुंचे। उसके बाद है कि सरकार ने 5231 नॉन एसी डिब्बों को आइसोलेशन कोच में बदलने का निर्णय लिया है। कितना नॉन एसी डिब्बे को? तो 5231 नॉन एसी डिब्बे को आइसोलेशन वार्ड में बदलने का निर्णय लिया है। उसके बाद है कि कोविड 19 से लड़ने के लिए किस रेल कोच फैक्ट्री ने पोस्ट कोविड कोच को विकसित किया गया है? तो कपूरथला। क्या है कि कोविड 19 से लड़ने के लिए किस रेल कोच फैक्ट्री ने पोस्ट कोविड कोच को विकसित किया है? तो कपूरथला ने। फिर है कि भारतीय रेलवे ने आइसोलेशन वार्ड वाली पहली ट्रेन को दिल्ली सरकार को सौंप दिया। फिर है कि किस रेलवे जोन ने कोविड 19 मरीजों की देखभाल के लिए एक रोबोट रेल बोट विकसित किया है? तो दक्षिण मध्य रेलवे ने। उसके बाद है कि मुंबई में फैब्री आई, मुंबई में फैब्री आई नामक एक बॉडी स्क्रीनिंग सुविधा किस रेलवे जोन ने स्थापित की? तो मध्य रेलवे ने। फिर है कि दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म किस रेलवे स्टेशन को बनाया जा रहा है? तो हुबली स्टेशन को। उसके बाद है कि किस रेलवे स्टेशन पर पहली बार A T M A automated ticket checking and managing, क्या है? Automated ticket checking and managing access machine को पहली बार स्थापित किया गया तो नागपुर में।
स्थापित किया गया। क्या? ATMA। फिर है कि रेलवे ने BHEL के सहयोग से मध्य प्रदेश के बिना शहर में 1.7 मेगावाट सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया। क्या कि रेलवे ने BHEL के सहयोग से मध्य प्रदेश के बिना शहर में 1.7 मेगावाट सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया। फिर है कि रेलवे ने किस उत्पाद के परिवहन के लिए बांग्लादेश के लिए अपनी पहली पार्सल ट्रेन चलाई? तो सूखी मिर्च, जो आंध्र प्रदेश का है। क्या है कि रेलवे ने किस उत्पाद के परिवहन के लिए बांग्लादेश के लिए अपनी पहली पार्सल ट्रेन चलाई? तो सूखी मिर्च के लिए। फिर है कि दुनिया की पहली विद्युतीकृत डबल स्टैक कंटेनर सुरंग का निर्माण भारतीय रेलवे के द्वारा किस राज्य में कर रही है? तो हरियाणा में। उसके बाद है कि कौन सा मेट्रो रेल भारत में दूसरा बड़ा नेटवर्क बन गया है? तो हैदराबाद। क्या है कि कौन सा मेट्रो रेल भारत में दूसरा बड़ा नेटवर्क बन गया? तो हैदराबाद। फिर है कि कालका जो हरियाणा का है और शिमला के बीच हिम दर्शन एक्सप्रेस का परिचालन प्रारंभ किया गया। हिम दर्शन एक्सप्रेस का परिचालन किया गया कहाँ कहाँ? तो कालका हरियाणा और शिमला के बीच। उसके बाद है पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे को किस प्लान के लिए बेस्ट इनोवेशन अवार्ड दिया गया? तो प्लान बी। क्या है? प्लान बी के लिए पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे को बेस्ट इनोवेशन अवार्ड दिया गया। उसके बाद है कि भारत का नया रेलवे जोन दक्षिण तट रेलवे मुख्यालय विशाखापट्टनम बना। भारत का नया रेलवे जोन कौन बना? दक्षिण तट रेलवे मुख्यालय, दक्षिण तट रेलवे बना, जिसका मुख्यालय जो है वो विशाखापट्टनम में बना। फिर है कि पहला रेलवे स्टेशन जिसे IGBC द्वारा प्लेटिनम रेटिंग दिया गया वह है सिकंदराबाद। वह पहला रेलवे स्टेशन कौन है जिसको IGBC के द्वारा प्लेटिनम रेटिंग दिया गया? तो सिकंदराबाद को। फिर है कि IRCTC Indian railway catering and tourism corporation ने किस राज्य सरकार के साथ मिलकर गोल्डन चैरियट ट्रेन चलाने की घोषणा किया? तो कर्नाटक राज्य के साथ। उसके बाद है कि किस रेलवे स्टेशन पर बच्चों के खेलने के लिए एक फन जोन बनाया गया है? तो विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन पर। फिर है कि किस प्लेन में पहली बार पीईटी बोतल क्रशिंग मशीन लगाई गई है? तो मुंबई राजधानी एक्सप्रेस। पीईटी का मतलब होता है पॉलीथीन टेराफ्थलेट, पॉलीथीन टेराफ्थलेट। उसके बाद है कि भारतीय रेलवे ने 2 अक्टूबर 2019 से सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग करना बंद कर दिया। भारतीय रेलवे ने 2 अक्टूबर 2019 से सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग करना क्या किया? बंद कर दिया है। फिर है कि दूसरी डबल डेकर उदय एक्सप्रेस विशाखापट्टनम से विजयवाड़ा के बीच चली, जिसमें से पहला डबल डेकर उदय एक्सप्रेस जो है वो कोयम्बटूर से बेंगलुरु के बीच चली थी।
उसके बाद है कि किस मोबाइल ऐप के द्वारा यात्री अपनी शिकायतों को रेलवे पुलिस से संपर्क कर सकते हैं? तो सहयात्री मोबाइल ऐप। क्या है? सहयात्री मोबाइल ऐप। अब कोई भी यात्री जो है अपनी शिकायत को डायरेक्ट वो पुलिस से संपर्क कर सकता है सहयात्री मोबाइल ऐप के द्वारा। उसके बाद है क्यूआर कोड। क्यूआर कोड के द्वारा टिकट बुकिंग की शुरुआत किस रेलवे जोन ने की? तो उत्तर पश्चिम रेलवे ने। उसके बाद है कि भारतीय रेलवे के तीन नए डेडिकेटेड फ्राइट कोर, भारतीय रेलवे के तीन नए डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर। तो पहला क्या है? पहला है ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर। क्या है? ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर, जिसमें 2328 किलोमीटर है, जो कोलकाता से मुंबई के बीच है। तो ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर में 2328 किलोमीटर है और कौन कौन से राज्यों के बीच है? तो कोलकाता और मुंबई के बीच। फिर उसके बाद है कि नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, जिसमें 2327 किलोमीटर इसकी कुल दूरी है, जो दिल्ली और चेन्नई शहरों के बीच चलेगा, दिल्ली से चेन्नई। उसके बाद थर्ड है east coast corridor. East coast corridor जो है वो एक हज़ार एक सौ चौदह किलोमीटर है और यह खड़गपुर से विजयवाड़ा के बीच चलेगा। उसके बाद अगला देखिए, भारतीय रेलवे का पहला प्रिंटिंग प्रेस हेरिटेज गैलरी कहाँ खुला? मुंबई में। भारत का पहला प्रिंटिंग प्रेस हेरिटेज गैलरी कहाँ खुला? तो मुंबई में खुला। फिर है कि किस रेलवे जोन ने महिला यात्रियों के लिए पिंक कोचेज की व्यवस्था की है? तो पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे ने। क्या है कि किस रेलवे जोन ने महिला यात्रियों के लिए पिंक कोचेज की, अब जो कोच है वो पिंक कोच होगा, गुलाबी कलर का कोच होगा, वो कौन से रेलवे जोन ने किया? तो पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे ने। फिर है कि रेलवे सुरक्षा बल के द्वारा कैप्टन अर्जुन नामक रोबोट लॉन्च किया गया है। यह रोबोट रेलवे स्टेशनों पर यात्रियों की स्क्रीनिंग करेगा। इसे पूर्ण पुणे रेलवे स्टेशन ने लॉन्च किया है। इसे कौन किया है? तो पुणे रेलवे स्टेशन ने लॉन्च किया है। अगला है कि दक्षिण मध्य रेलवे ने रेल बैट नामक एक रोबोट डिवाइस विकसित किया है, जिसके जरिए अस्पताल प्रबंधन के कार्य में सहायता मिल सकेगी तथा मरीजों के स्वास्थ्य की बेहतर देखभाल की जा सकेगी। फिर है कि भारतीय रेलवे के द्वारा कपूरथला रेल डिब्बा कारखाना पंजाब ने किफायती वेंटिलेटर तैयार किया है, जिसे जीवन नाम दिया गया है। क्या नाम है? जीवन। इसका उपयोग मरीजों के फेफड़ों में ऑक्सीजन सप्लाई करने में किया जाता है। महात्मा गांधी के महात्मा गांधी ने एक सौ पचासी जयंती को रेलवे में किस रूप में मनाया? तो कम्युनिटी डे, सामुदायिक दिवस। महात्मा गांधी की एक सौ पचासवीं जयंती के अवसर पर रेलवे में किस रूप में मनाया? तो कम्युनिटी डे मतलब सामुदायिक दिवस के रूप में। उसके बाद है कि भारतीय रेलवे की पहली कमांडो यूनिट सी ओ आर एस कहाँ तैनात की गई? छत्तीसगढ़। सी ओ आर एस का मतलब होता है कमांडोज फॉर रेलवे सिक्योरिटीज। फिर है कि भारत की पहली Jeevan Rekha express, life line express hospital on wheels किस स्टेशन से चली? तो मुंबई से चली।
अगला है कि बुद्धिस्ट सर्किट ट्रेन पहली बार अक्टूबर 2019 में चलाई गई। ट्रेन उस स्थानों को जोड़ेगी जिसका संबंध भगवान बुद्ध के जीवन से है। अगला है कि रेलवे ने हरित रेलवे बनाने के लक्ष्य की प्राप्ति हेतु वर्ष 2030 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य निर्धारित किया है, जिसमें हाल ही में भारतीय रेलवे ने भेल के सहयोग से मध्य प्रदेश में 1.7 मेगावाट की ऊर्जा परियोजनाओं की शुरुआत की है। उसके बाद है कि वायु प्रदूषण का मुकाबला करने के लिए भारतीय रेलवे ने एरो गार्ड के साथ मिलकर नासिक रेलवे स्टेशन पर ऑक्सीजन पार्लर की शुरुआत की है। इस ऑक्सीजन पार्लर में पंद्रह सौ पौधे होंगे। फिर है कि बंधन एक्सप्रेस, क्या है बंधन एक्सप्रेस जो भारत और बांग्लादेश के किस स्थानों से जोड़ता है? तो कोलकाता से खुलना और मैत्री एक्सप्रेस कोलकाता से ढाका तक। ये है देखिए जो बंधन एक्सप्रेस है ये भारत और बांग्लादेश के बीच चलता है, जिसमें दो जगह कोलकाता और खुलना के बीच चलता है। और एक है मैत्री एक्सप्रेस, ये भी भारत और बांग्लादेश के बीच ही चलता है, जो कोलकाता से ढाका के बीच चलता है। फिर है कि भारत की कौन सी ट्रेन अपनी समय अनुसार यदि लेट चलती है तो यात्री की पैसा रेलवे के द्वारा वापस कर दी जाती है, तो है तेजस एक्सप्रेस के द्वारा। उसके बाद है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा सबसे स्वच्छ आइकॉनिक प्लेस अवार्ड किस रेलवे स्टेशन को दिया गया? तो छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल को। फिर है कि भारतीय रेलवे को किस पहली रेलवे जोन ने अपनी सभी ट्रेन के अंदर बायो टॉयलेट लगाने में सफलता हासिल किया? तो पश्चिम मध्य रेलवे ने। उसके बाद है कि भारत का पहला रेलवे स्टेशन जो ब्लाइंड फ्रेंडली स्टेशन बना मैसूर में। क्या है कि भारत का पहला रेलवे स्टेशन जो ब्लाइंड फ्रेंडली बना, कौन बना? तो मैसूर। फिर है कि भारतीय रेलवे में योलो कंपनी के द्वारा किस रेलवे स्टेशन पर पहला हेल्थ एटीएम लगाया गया? तो लखनऊ के चारबाग रेलवे स्टेशन पर लगाया गया। उसके बाद है कि किस रेलवे जोन ने अपने सभी लोकल ट्रेन उत्तम रेक लगाने की घोषणा की? तो पश्चिम रेलवे ने। किसने? पश्चिम रेलवे ने। अगला है कि भारतीय रेलवे ने अपने यात्री में कार्टून गप्पू भैया के सहारे सुरक्षा जागरूकता बढ़ाने की घोषणा किया है। क्या? कार्टून गप्पू भैया। फिर है कि भारत की प्रथम प्राइवेट ट्रेन तेजस एक्सप्रेस बना। फिर है कि प्रथम तेजस एक्सप्रेस दिल्ली से लखनऊ के बीच चलेगा, दूसरा तेजस एक्सप्रेस अहमदाबाद से मुंबई के बीच में और तीसरा तेजस एक्सप्रेस इंदौर से वाराणसी के बीच में चलेगा। उसके बाद है कि भारत का पहला प्राइवेट रेलवे स्टेशन कौन बना? तो हबीबगंज बना। कौन बना प्राइवेट रेलवे स्टेशन पहला? हबीबगंज। उसके बाद है कि डाक विभाग ने वंदे भारत ट्रेनों के लिए पाँच रुपये टिकट, पाँच रुपये का डाक टिकट निकाला। किसने? तो डाक विभाग ने वंदे भारत ट्रेनों के लिए पाँच रुपये का डाक टिकट निकाला है।
उसके बाद है कि भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण F S S A I ने मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन को चार स्टार रेटिंग के साथ ईट राइट स्टेशन प्रमाण पत्र प्रदान किया। यह प्रमाण पत्र पाने वाला मुंबई देश का पहला स्टेशन भी बन गया है। उसके बाद देखिए 2019-20 में रेलवे के प्रमुख ऑपरेशन कौन कौन चलाया गया है। तो सबसे पहला ऑपरेशन है ऑपरेशन थ्रस्ट या प्यास। तो रेलवे सुरक्षा बलों के द्वारा ट्रेन या रेलवे परिसर में नकली ब्रांड वाली पानी की बोतलों की बिक्री पर रोकने हेतु। दूसरा था operation number plate, railway station के पार्किंग क्षेत्रों में लंबे समय से खड़े वाहनों की चेकिंग हेतु अभियान। उसके बाद ऑपरेशन थंडर था। ऑपरेशन थंडर में क्या था कि रेलवे के द्वारा आरक्षित टिकटों की कालाबाजारी रोकने के लिए ऑपरेशन थंडर शुरू किया गया था। उसके बाद है कि operation five minute. Operation five minute में क्या हुआ था कि टिकट काउंटर से मात्र पाँच मिनट में टिकट मिलने की सुविधा के लिए पश्चिम रेलवे के द्वारा चलाया गया एक अभियान था ऑपरेशन फाइव मिनट। अगला है कि रेलवे के द्वारा गठित नई जांच समिति कि रेलवे ने कौन कौन सा जांच समिति गठित किया है। तो देखिए सबसे पहला अमिताभ कांत समिति। इसमें क्या होगा कि ट्रेनों को निजी क्षेत्रों में देने हेतु, मतलब क्या कि ट्रेनों को निजी क्षेत्रों में देने के लिए अमिताभ कांत समिति को बनाया गया है। उसके बाद है रेलवे में सुधार के लिए विवेक देवराय समिति बनाया गया है। रेलवे में सुधार के लिए क्या बनाया है? तो विवेक देवराय समिति। फिर है कि रेलवे के आधुनिकीकरण करने के लिए सैम पित्रोदा समिति बनाया गया है। कौन सा? सैम पित्रोदा समिति। उसके बाद अगला देखिए वाईफाई की सुविधा प्राप्त करने वाले, तो वाईफाई की सुविधा सुविधा प्राप्त करने वाला कौन कौन सा है? तो सबसे पहला है एक हजारवां रेलवे स्टेशन बना रे रोड। कौन बना? रे रोड। उसके बाद है दो हजारवां रेलवे स्टेशन बना है राणा प्रताप नगर। कौन? राणा प्रताप नगर। फिर तीन हजारवां रेलवे स्टेशन बना ऐलानाबाद। चार हजारवां रेलवे स्टेशन कौन बना? तो तीन सुकिया। और पाँच हजार रेलवे स्टेशन कौन बना? तो मिदनापुर बना। उसके बाद अगला एक टॉपिक देखिए, अगला है कि 2019 से 20 में प्रमुख रेलवे स्टेशनों के परिवर्तित नाम कि कौन कौन से स्टेशनों का नाम बदला गया है उसके बारे में जानेंगे। पहला है मंडुआडीह रेलवे स्टेशन जो यूपी में है, इसका नाम अब क्या कर दिया गया? बनारस जंक्शन कर दिया गया है। उसके बाद है मुंबई सेंट्रल स्टेशन जो महाराष्ट्र में है, इसका नाम क्या हो गया? तो Nana Shankar Seth Mumbai central railway station, Nana Shankar Seth Mumbai central railway station. उसके बाद है चेन्नई सेंट्रल जो तमिलनाडु में है, इसका नाम भी क्या हो गया बदल के पुरातात्विक तलाइचर डॉक्टर एम जी आर सेंट्रल।
अगला देखिए मुगल सराय रेलवे स्टेशन जो यूपी में है, इसका भी नाम क्या हो गया चेंज होके, तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन हो गया। फिर अगला है कि भोपाल मेट्रो रेल जो मध्य प्रदेश में है, इसका भी नाम चेंज होके भोज मेट्रो हो गया। फिर है बल्लभगढ़ मेट्रो स्टेशन, इसका भी नाम चेंज क्या हो गया, अमर शहीद राजा नाहर सिंह मेट्रो स्टेशन। फिर हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल के क्या हो गया, अटल बिहारी वाजपेयी रेलवे स्टेशन हो गया। उसके बाद है प्रगति मैदान रेलवे स्टेशन का नाम बदल के क्या हो गया, सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन जो नई दिल्ली में है। तो बस फ्रेंड्स, ये वीडियो में जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था रेलवे से रिलेटेड 19 से लेकर के 2020 तक, वो सबको कवर किया गया है, जो आने वाले किसी भी रेलवे एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। तो अगर वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक करें और दोस्तों के पास शेयर करें। चलिए मिलते हैं अगला वीडियो में। Thank you for watching.